हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम गणित के महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। फ्रेंड्स, इसमें उन सभी प्रश्नों को लिया गया है जो आपके प्रीवियस ईयर जो बोर्ड के एग्ज़ाम में 2018, 2019, 2020 और 2022 में ये सभी प्रश्न आ चुके हैं। फ्रेंड्स, इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा, जिससे आप बोर्ड के एग्ज़ाम में हंड्रेड से हंड्रेड परसेंटेज मैथ में प्राप्त कर सकें। फ्रेंड्स, आज महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्नों को देखेंगे, इसको आपको हल करके समझाएंगे कि इसका आंसर किस प्रकार से आप बहुविकल्पीय प्रश्नों का निकाल सकते हैं और अपना ऑप्शन सही से लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे आपका यह पहला सवाल है कि संख्या 144 से अभाज्य गुणनखंड में अभाज्य गुणनखंडों की घातों का योग होगा। फ्रेंड्स, ये आपके एग्जाम में 2022 में पूछा जा चुका है अभी तक ये प्रश्न, इसलिए ये सवाल आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। देखिए फ्रेंड्स, इस सवाल को आप लगाएंगे कैसे। यहाँ पे 144 का अभाज्य गुणनखंडों में अभाज्य गुणनखंडों के घातों का योग पूछा है। यहाँ पे 144 का पहले आप गुणनखंड कर लीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स, 144 का आप गुणनखंड करेंगे। चलिए देखिए, पहले ये दो से कटेगा, दो सात चौदह होता है, दो दूना के चार, फिर दो से दो तीन छः, दो छः का बारह, फिर दो से अट्ठारह बार में, फिर दो से नौ बार में, फिर तीन से कटेगा तीन बार में और तीन से एक बार में। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे दो दो कितने बार आया, एक दो तीन चार बार आया है, तो यहाँ पे दो पे कितने घात हो जाएगा, चार गुणा तीन पे कितने घात हो जाएंगे, देखिए एक दो दो बार आया है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे प्रश्न पूछा है कि अभाज्य गुणनखंडों में अभाज्य गुणनखंडों की घात पूछा है, घातों का योग। तो यहाँ घात कितना है, चार है और दो है, तो चार दो कितना हो जाएगा, छः। तो इसका ऑप्शन कितना सही होगा, छः। चलिए ऑप्शन में देखते हैं, ऑप्शन में छः कहाँ पे है, यहाँ पे है, तो इसका सही जवाब होगा डी। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार से आपको एकदम सिंपल लैंग्वेज में आपको यहाँ पे बहुविकल्पीय प्रश्नों को हल करके समझाएंगे। तो वीडियो आप अंत तक जरूर फ्रेंड्स देखिएगा, और जिस प्रश्न का आंसर आपको पहले से पता होगा इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका अगला सवाल है कि यक्स स्क्वायर प्लस दो यक्स माइनस पी बराबर जीरो का एक हल माइनस दो है, तो पी का मान होगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इसका एक हल दिया है, यहाँ पे आपका समीकरण क्या दिया है कि यक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स और minus p equal to zero दिया है। यहाँ पे एक हल देने का मतलब कि यहाँ यक्स का मान माइनस दो दिया है, तो यहाँ पे यक्स जहाँ पे वहाँ माइनस दो रख लीजिए। देखिए माइनस दो का स्क्वायर कर लेंगे प्लस दो गुणे यक्स के जगह पे माइनस दो रख लीजिए, यहाँ माइनस पी है बराबर जीरो कर लीजिए। देखिए दो का स्क्वायर कितना होगा, चार होगा, ठीक है। यहाँ पे दो दूना के चार होगा और प्लस और माइनस का गुणा करेंगे तो माइनस हो जाएगा और माइनस पी इक्वल टू क्या हो जाएगा, जीरो। देखिए चार में से चार घटाएंगे जीरो बचेगा, minus p equal to zero. यहाँ पे माइनस पी बराबर क्या हो जाएगा, जीरो, तो पी बराबर क्या होगा, सिर्फ जीरो ही होगा, ठीक है। तो पी का मान कितना होगा फ्रेंड्स, जीरो। तो यहाँ पे जीरो देख लीजिए ऑप्शन कहाँ पे है, तो यहाँ पे ए वाला इसका सही जवाब होगा। देख लीजिए फ्रेंड्स कितना सिंपल तरीका से सभी प्रश्न का हल किया जा रहा है। आपका अगला सवाल है कि द्विघात समीकरण तीन एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स बराबर जीरो के मूलों का गुणनफल होगा। देखिए ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है कि देखिए यहाँ पे मूलों का गुणनफल पूछ रहा है, तो पहले इस समीकरण को लिखते हैं, पहले आपको बता देते हैं A x plus A x square plus B x plus C equal to zero इस रूप में जब होता है तो मूलों का गुणनफल जो होता है, मूलों का गुणनफल अल्फा इंटू बीटा होता है, जिसका फार्मूला होता है सी अपान ए होता है। यदि मूलों का योग पूछता तो अल्फा प्लस बीटा होता और माइनस बी अपान ए हो जाता, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पूछा है मूलों का गुणनफल, और मूलों का गुणनफल क्या है, अल्फा इंटू बीटा, फार्मूला तो सी अपान ए। देखिए आपका सवाल है कि तीन यक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स बराबर जीरो, ठीक है, इस तरह आप देख सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे इस रूप में तो है नहीं, तो यहाँ पे A x square minus B B x, तो यहाँ पे ए एक्स स्क्वायर का मान ए है, तो ए बराबर तीन हुआ और बी बराबर कितना हो जाएगा, माइनस चार होगा। यहाँ सी का मान नहीं दिया तो सी का मान आप जीरो लेंगे, ठीक है। तो देखिए अल्फा इंटू बीटा माने मूलों का गुणनफल सी अपान ए होता है, सी का मान कितना है जीरो, ए का मान कितना है तीन, ये भाग देंगे कितना होगा जीरो, तो मूलों का गुणनफल कितना है फ्रेंड जीरो हुआ। तो इसका सही जवाब आपका क्या हो जाएगा, ए होगा, ठीक है। इस प्रकार से सभी सवालों को आप लगाना है फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे अगला सवाल है कि दी गई आकृति में त्रिभुज ए डी बी, देखिए ये जो चिन्ह होता है सर्वांगसम का होता है, समरूप का होता है, ये चिन्ह किसका होता है फ्रेंड्स, समरूप का, कि ये त्रिभुज और ये ए डी सी त्रिभुज दोनों समरूप हो तो P का मान ज्ञात कीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स ये आपके सामने त्रिभुज बनाया गया है कि ए बी डी ये त्रिभुज और ये त्रिभुज क्या है, दोनों समरूप है। तो समरूप होता है जब फ्रेंड्स त्रिभुज तो उसके भुजाओं का अनुपात क्या होता है, बराबर होता है। यहाँ पे इसके भुजाओं का अनुपात ले लेते हैं फ्रेंड्स। चलिए देखिए यहाँ पे भुजाओं का अनुपात लेके आपको समझाते हैं, यही पे बता देते हैं फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे सवाल को, यहाँ पे आपका भुजाओं का अनुपात लेना होगा तो क्या लेंगे, ए पी ए बी, देखिए ए बी अपान क्या हो जाएगा बी डी बराबर, इसी तरह ए सी अपान क्या हो जाएगा डी सी होगा। अब यहाँ पे बस मान रख लीजिए, देखिए ए बी का मान दिया है अट्ठारह ठीक है, इसका मान दिया है पी बराबर, इसका मान दिया है पी अपान डी सी का मान कितना है दो। अब यहाँ पे तिर्यक गुणा पी का पी में करेंगे तो पी स्क्वायर, अट्ठारह को दो में करेंगे छत्तीस हो जाएगा। अब यहाँ पे वर्ग है तो हटाना पड़ेगा, तो दोनों पक्षों का वर्ग ले लीजिए। यहाँ पी बराबर क्या हो जाएगा, छः का वर्गमूल कितना होता है छः, और छत्तीस का वर्गमूल कितना होता है छः, तो पी का मान कितना आया छः। तो इसका सही जवाब आपको होगा बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, छः सेंटीमीटर होगा। ठीक है, चलिए अगले सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला सवाल है, देखिए इसको कंसेप्ट से बताएंगे। बिंदु तीन कामा चार की यक्स अक्ष से दूरी होगी, यानी यक्स अक्ष से यहाँ पे दूरी पूछ रहा है। तो फ्रेंड यहाँ पे दो कंसेप्ट सीखिएगा कि जब इस तरह बिंदु देता है कि तीन कामा चार दे दिया है और यहाँ यक्स अक्ष से दूरी पूछ रहा है, तो जब यक्स अक्ष से दूरी पूछेगा तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ये पहला मान यक्स होता है, दूसरा मान वाई होता है। जब यक्स अक्ष से दूरी पूछेगा, ठीक है, दूरी पूछेगा तो यहाँ पे वाई का मान बताते हैं। अब जब वाई अक्ष से दूरी पूछेगा, ठीक है, दोनों कंसेप्ट सीख लीजिए, ठीक है, वाई अक्ष से दूरी पूछेगा तो यक्स का मान बताते हैं। तो यहाँ पे सवाल में पूछा यक्स अक्ष से दूरी, तो यक्स अक्ष से दूरी तो किसका मान बताएंगे, वाई का। वाई का मान कितना है, चार है, तो इसका सही जवाब होगा चार। ऑप्शन में देखिए कहाँ पे चार दिया है, तो ये है, इसका सही जवाब होगा चार होगा। ठीक है, अब चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला सवाल है कि यदि टेन थीटा बराबर ए अपन बी है तो B sine theta minus A cos theta upon B sine theta plus A cos theta का मान होगा। तो देखिए फ्रेंड्स इसको आप लगा भी सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको लगा के समझाते हैं, चलिए यहाँ पे लगाते हैं, यहीं पे लगा देते हैं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे सवाल जब ये ऑप्शन में आपका है तो किस प्रकार से लगाएंगे, चलिए यहाँ पे सवाल लिख लेते हैं और लगा देते हैं। कितना दिया है यहाँ पे है आपका B sine theta minus A cos theta upon B sine theta plus A cos theta, और यहाँ टेन का मान ए अपन बी दिया है। तो पहले इसको टेन के रूप में चेंज कीजिए। देखिए टेन के रूप में कैसे चेंज हो सकता है। देखिए टेन का फार्मूला आपको पता होगा, टेन थीटा बराबर होता है sine theta upon cos theta. Tan theta बराबर क्या होता है कि sine theta upon cos theta. तो यहाँ से आप बनाना पड़ेगा, तो यहाँ से आप कास यहाँ से कॉमन ले लीजिए। जब यहाँ से कास आप कॉमन लेंगे, देखिए यहाँ से कास कॉमन लेते हैं तो यहाँ पे कितना बचेगा आपका बी बचेगा। यहाँ साइन थीटा अपान क्या हो जाएगा कास थीटा कर सकते हैं, और माइनस यहाँ पे सिर्फ ए बचेगा जब कॉमन ले लिए। तो इसी प्रकार नीचे से भी कॉमन कास ले सकते हैं, तो कास नीचे से भी कॉमन लीजिए, तो ऊपर यहाँ बचेगा B sine theta upon cos theta और प्लस ए कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए कास थीटा से कास थीटा आपका कट जाएगा। यहाँ पे लिखेंगे B sine theta upon cos theta क्या लिख सकते हैं टेन थीटा और माइनस ए अपान, इसी तरह यहाँ पे B sine theta upon cos theta क्या लिख सकते हैं टेन थीटा और प्लस क्या लिख सकते हैं, ए लिख सकते हैं। अब देखिए बी गुणे टेन थीटा का मान कितना दिया है, तो टेन थीटा का मान ए अपन बी दिया है, तो यहाँ पे ए अपन बी रख लीजिए। चलिए टेन थीटा का मान कितना रखेंगे, ए अपन बी, तो ए अपन बी रख लीजिए, माइनस ए अपान बी गुणे टेन थीटा का मान ए अपन बी है तो ए अपन बी रख लीजिए, प्लस ए कर लीजिए, ठीक है। देखिए बी से बी कट जाएगा आपका, यहाँ बी से बी कटेगा तो आपका यहाँ बचेगा क्या, ए माइनस ए अपान यहाँ पे ए प्लस ए हो जाएगा। देखिए ए में से गया जीरो हो जाएगा, ए टू ए हो गया, चाहे अक्षर हो चाहे अंक हो, यदि जीरो में भाग देना होता है तो उसका मान कितना होता है, जीरो आता है। तो इसमें आपका देखिए जीरो इसका आंसर आया, तो इसमें ऑप्शन में देखिए जीरो कहाँ पे दिया है, तो ऑप्शन में जब देखेंगे फ्रेंड्स तो जीरो यहाँ पे दिया है, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, जीरो। तो चलिए फ्रेंड्स अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है फ्रेंड्स, देखिए क्या सवाल है कि 12 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त के त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल होगा यदि त्रिज्यखंड का कोण दिया है 60। देखिए फ्रेंड्स जब त्रिज्यखंड के क्षेत्रफल वाला फार्मूला क्या होता है, यहाँ पे देख सकते हैं कि त्रिज्या त्रिज्यखंड का फार्मूला होता है थीटा अपान तीन सौ साठ और गुणे पाई आर स्क्वायर होता है। अब यहाँ पे मान रख लीजिए थीटा का मान दिया है साठ अंश, यहाँ तीन सौ साठ गुणे पाई आर के जगह कितना दिया त्रिज्या बारह का स्क्वायर कर लीजिए। देखिए ये हो जाएगा जीरो से जीरो, छः कम छः, छः छः के छत्तीस, यहाँ पे हो जाएगा पाई अपान छः गुणे बारह के स्क्वायर कितना हो एक सौ चौवालीस। अब इसमें भाग दे लीजिए छः का, देखिए छः एकम छः, छः दूना के बारह, चौबीस, छः चौक को चौबीस, ठीक है। यहाँ पे कितना आया आपका चौबीस पाई हुआ। क्षेत्रफल का मात्रक हमेशा सेंटीमीटर स्क्वायर होता है तो सेंटीमीटर स्क्वायर रख लीजिए, चौबीस पाई। अब यहाँ पे देखिए कि चौबीस पाई दिया कहाँ पे है, तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपका बी दिया है चौबीस पाई, तो इसका सही जवाब होगा बी, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स जिस प्रश्न का आंसर आपको पता होगा उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में हल करके लिख सकते हैं, ठीक है। और जितने भी प्रश्न लिए हैं फ्रेंड्स आपको पहले दिखा दिए हैं कि सभी आपके बोर्ड के एग्जाम में ये सभी सवाल पूछे जा चुके हैं। जिस देखिए आपका अगला है प्रश्न कि एक लंबवृत्तीय बेलन के आधार का क्षेत्रफल नाइन पाई सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो उसके आधार का व्यास, यहाँ पे क्या पूछा आधार। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आप जब बेलन का देखेंगे, आप चलिए इस तरह करके लगा देते हैं, बेलन जब देखेंगे, देखिए आपको बेलन बना के दिखा देते हैं कि जिससे आपका कंसेप्ट क्लियर हो। देखिए जैसे बेलन है, ठीक है, तो देखिए अब बेलन का क्या दिया है आपका आधार का क्षेत्रफल। आधार मतलब जो यहाँ पे देखेंगे तो सिर्फ ये आधार है, और आधार किसके आकार का है, वृत्त के आधार, वृत्त के आकार का है। तो वृत्त का यहाँ पे क्षेत्रफल लगेगा, तो वृत्त का क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए यहाँ पे वृत्त का क्षेत्रफल बराबर पाई आर स्क्वायर होता है। तो यहाँ पे वृत्त का क्षेत्रफल कितना दिया है, नाइन पाई दिया है, यहाँ पे पाई आर स्क्वायर है। देखिए पाई से पाई कट जाएगा तो आपका नौ आएगा, यहाँ पे आर स्क्वायर होगा, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, दोनों पक्षों का रूट ले लीजिए। तो देखिए नौ का वर्गमूल कितना होता है, तीन होता है, तो आर यहाँ पे निकल जाएगा, आर बराबर कितना आया तीन। लेकिन यहाँ सवाल में क्या पूछा, आधार का व्यास पूछा है, तो व्यास बराबर क्या होता है, त्रिज्या का दुगुना होता है। तो देखिए तीन गुणे दो कर लेंगे कितना हो जाएगा, व्यास यहाँ पे लिख सकते हैं, व्यास आपका हो जाएगा तीन दुना के छः सेंटीमीटर, सेंटीमीटर में दिया था सेंटीमीटर हो जाएगा। तो कितना आया आपका छः सेंटीमीटर। तो इसमें ऑप्शन में देख लीजिए छः सेंटीमीटर कहाँ पे दिया है, तो यहाँ पे छः सेंटीमीटर दिया है। तो आठवां का सवाल क्या आंसर क्या हो जाएगा आपका, छः सेंटीमीटर, सी वाला ऑप्शन सही होगा। चलिए अगले सवाल को देखते हैं यहाँ पे। फ्रेंड्स ये आपका अगला सवाल है कि यदि पाँच कामा दस कामा पंद्रह कामा आर कामा बीस कामा पैंतीस और चालीस का समांतर माध्य आपका इक्कीस हो तो आर का मान होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आर का मान ज्ञात करना है। तो देखिए आपका समांतर माध्य बराबर फार्मूला होता है, समांतर माध्य सभी पदों का योग, जितना पद है सभी का योग कर लीजिए। करेंगे तो देखिए पाँच प्लस दस प्लस पंद्रह प्लस कैपिटल आर प्लस बीस प्लस पैंतीस प्लस चालीस किए सभी का योग अपान पदों की संख्या। अब कितने पद गिन लीजिए, देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात, यहाँ सात का भाग दे दीजिए। देखिए अब समांतर माध्य आपका पहले से दिया है कि इक्कीस है। अब देखिए इसको जोड़िए, पाँच में दस जोड़ेंगे पंद्रह, पंद्रह पंद्रह तीस, तीस और बीस हो जाएगा आपका पचास, पचास में नब्बे, नब्बे में पैंतीस जोड़ेंगे एक सौ पच्चीस हो जाएगा। यहाँ पे एक सौ पच्चीस कर लीजिए, प्लस यहाँ पे कैपिटल आर कीजिए, बटा के सात कर लीजिए, तिरिया गुणा सात का कर लीजिए। देखिए जब सात के इसमें करेंगे, सात के सात, सात गुना के चौदह, यहाँ पे हो जाएगा एक सौ पच्चीस प्लस are हो जाएगा। एक सौ पच्चीस को पक्षांतर कर लीजिए इधर, देखिए एक सौ सैंतालीस माइनस एक सौ पच्चीस और बराबर आर. अब एक सौ सैंतालीस में पाँच एक सौ पच्चीस घटा लीजिए, सात में से पाँच गया दो, चार में से दो गया दो, ठीक है। तो आर का मान कितना आया फ्रेंड्स, बाईस आया। तो यहाँ पे आप देख लीजिए कि आर का मान यहाँ पे बाईस का ऑप्शन में कहाँ पे है, तो देखेंगे यहाँ पे सी है, यानी कि बाईस यहाँ पे दिया है, तो आर का मान कितना आया फ्रेंड्स, बाईस आया। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला सवाल है बहुलक से कि ये आपका सीरीज दिया है, ठीक है। अब इसमें पूछ रहा है कि बहुलक होगा, तो बहुलक का मतलब होता है कि जैसे कोई सीरीज देता है उसमें कौन सी संख्या सबसे अधिक बार आई है वही संख्या वो बहुलक कहलाता है। देखिए उन्नीस, अड़तीस, पच्चीस, छत्तीस, अड़तीस, पच्चीस, अट्ठारह, अड़तीस, पच्चीस, अड़तीस, उन्नीस। यहाँ पे अड़तीस को देखेंगे कई बार रिपीट हो रहा है। देखिए यहाँ पे अड़तीस है, यहाँ पे अड़तीस है, यहाँ पे अड़तीस, अड़तीस, यहाँ पे सबसे अधिक बार अड़तीस चार बार आ चुका है। तो इसमें आपका बहुलक क्या होगा, अड़तीस होगा। तो इसमें से ऑप्शन में देख लीजिए, ऑप्शन में कहाँ अड़तीस लिखा है, दो जगह लिखा है। तो इसमें से कोई भी एक ऑप्शन आप लिख सकते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे एक ऑप्शन सी कर सकते हैं, यहाँ पे आप अट्ठाईस बना लीजिए, ऑप्शन लिखने में गलती हो गया होगा हमसे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका सी वाला ऑप्शन सही कर सकते हैं, तो अड़तीस होगा, ठीक है।
चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि निम्नलिखित बारंबारता बंटन का बहुलक वर्ग होगा। देखिए फ्रेंड्स, प्रश्न को सही से पढ़िएगा, बहुलक वर्ग पूछा है। देखिए फ्रेंड्स, जो बारंबारता दिया होता है, बारंबारता में सबसे बड़ी संख्या कौन है उसको देखिए। देखिए सात आठ दो दो एक में देखेंगे तो सात बड़ा है, सबसे बड़ी संख्या क्या है, आठ है। तो इसमें आठ है तो आठ के ऊपर वाला देखिए बहुलक वर्ग पूछा है तो बहुलक वर्ग क्या है, तीन पाँच है। तो इसमें से ऑप्शन देखेंगे कि तीन पाँच कहाँ पे लिखा है, तो जब ऑप्शन आप देखेंगे तीन पाँच तो यहाँ पे देखेंगे तीन और पाँच यही बहुलक वर्ग है, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, बी सही होगा। ठीक है, इस प्रकार से सिंपल तरीका से सवालों को लगाते हैं फ्रेंड्स, जैसे बता रहे हैं आराम से उसी प्रकार आप शांतिपूर्वक देख के इसको हल कीजिए। ठीक है, अब देखिए आंकड़े दस कामा तेरह कामा सत्रह कामा उन्नीस कामा बारह कामा पंद्रह कामा नौ कामा बीस कामा अट्ठारह कामा सोलह कामा की माध्यिका, यानी कि एक सीरीज दिया इसकी माध्यिका। देखिए वहाँ पे ऊपर जो बताया था समांतर माध्य पूछे थे और यहाँ पे आपको माध्यिका बताना है। तो देखिए माध्यिका के लिए क्या करना है, एकदम सिंपल होता है माध्यिका निकालना। देखिए फ्रेंड्स, आपको क्या करना है माध्यिका के लिए जो ये सीरीज देखा इसको आरोही या अवरोही क्रम एक क्रम में रख लीजिए। तो पहले इसको हम क्या करते हैं, बढ़ते क्रम में लिख लेते हैं। तो देखिए इसमें सबसे छोटी संख्या देखिए क्या है आपका, तो जब देखेंगे तो दस है, दस से बड़ा क्या है आपका, सॉरी दोस्तों यहाँ पर सबसे छोटी संख्या जब देखेंगे तो नौ है, तो नौ को सबसे पहले लिखेंगे, नौ से बड़ा दस और दस से बड़ा क्या है बारह है, तो बारह लिखिए। ठीक है, बारह से बड़ा क्या है तेरह है, तो तेरह लिख लीजिए। तेरह से बड़ा देख लीजिए इसमें कौन सा है, तेरह से बड़ा देखेंगे तो यहाँ पे आपका पंद्रह है, तो पंद्रह लिखिए। पंद्रह से बड़ा खोज लिए, पंद्रह से बड़ा सोलह है, सोलह लिखिए। सोलह से बड़ा सत्रह है तो सत्रह लिख लीजिए। ठीक है, सत्रह से बड़ा आपका अट्ठारह है तो अट्ठारह लिखिए। अट्ठारह से बड़ा उन्नीस, उन्नीस लिख लीजिए। उन्नीस से बड़ा क्या है बीस है तो बीस लिख लीजिए। ठीक है, अब देखिए इतना लिखने के बाद आपको करना क्या है कि यहाँ गिनिए कितने पद हो रहे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस गो हो रहे हैं। तो आप क्या करेंगे कि चार इधर छोड़ देंगे, इधर की संख्या छोड़ देंगे, चार इधर से इधर की संख्या छोड़ देंगे, जो बीच में दो का संख्या बचेगा इसको देखिए पंद्रह बच रहा है और सोलह बच रहा है, तो पंद्रह और सोलह को जोड़ लीजिए। पंद्रह और सोलह को जोड़ेंगे तो आपका कितना हो जाएगा इकतीस होगा। इकतीस में क्या कीजिए दो का भाग दे दीजिए, जब दो का भाग देंगे तो कितना होगा पंद्रह दशमलव पाँच होगा। कितना होगा फ्रेंड्स, पंद्रह दशमलव दो का भाग देंगे तो पंद्रह दशमलव पाँच होगा। तो यहाँ पे देखिए पंद्रह दशमलव पाँच ऑप्शन में कहाँ पे दिया है, वही आपका माध्यिका हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स कितना सिंपल तरीका से ट्रिक के माध्यम से इस सवाल को लगाए हैं, तो इसका सही जवाब होगा पंद्रह दशमलव पाँच, इसका सही जवाब होगा सी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट जो आपके प्रीवियस ईयर बोर्ड के एग्जाम में पूछे गए सवाल थे उन सभी सवालों को यहाँ पे हम व्याख्या सहित आपको हल करके बताएं हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।